हाय फ्रेंड, जमुना किचन में आपका स्वागत है। आज की रेसिपी आज मैं लहसुन और टमाटर और मिर्च की चटनी बना रही हूँ। और ये मैंने तीन टमाटर ले लिया, बड़े अच्छी तरह साफ़ पानी से धो के, कपड़े से पूछ के साफ़ कर लिया है। और ये आज मैंने लहसुन की कली भी ले ली, एक गट्टा, और ये मिर्चें ले ली चार। अब आज मैं इनकी चटनी बनाऊँगी और इसी गैस के ऊपर इनकी सिकाई करूँगी। ऐसे मैं कम आँच में इसको ऐसे सेकूँगी धीरे धीरे, और इस मिर्ची को भी और ये कली को भी। अच्छी तरह इसको ऐसे इस पैन में सेक लेना और ये अच्छी तरह सक जाए तब इनकी चटनी बनाएँगे। ये अपना आप इनके छिलके हट रहे हैं, ये सक रहे इसलिए ये देखो ऑटोमेटिक ही चटके हट रहे हैं। इनको अच्छी तरह सेकना है। ये टमाटर सक चुके हैं, अब इसको निकाल लेते हैं ऐसे। ये भी सक चुका है, इनके छोटे अलग हो गए हैं ये। और ये भी ये टमाटर से मैंने टमाटर, तीन टमाटर को निकाल लिया है। और लहसुन की कली को रख देते हैं इसमें। और ये मिर्च को भी निकाल लिए ऐसे सेक के। ये सक चुकी है लहसुन की कली भी, अब इसको निकाल लेते हैं।
और ये मिर्च भी सक चुकी है, इनको भी निकाल देते हैं। ये मैं तैयार कर लिया, इसको अच्छी तरह छील के हटा के, और अब मैं इनको ठंडा भी कर लिया हूँ। और ये लहसुन की कली भी तैयार कर ली है, और ये मिर्ची भी तैयार कर ली है। और इसको आप मिर्ची को खोल बट्टे में कूट लेते हैं। और कोई ज़्यादा मेहनत नहीं होगी। और मैं लहसुन की कली को भी साथ के साथ डाल लेती हूँ। आप इनको चाहे तो झारे में भी, भी मिक्सी में पीस सकते हो लेकिन मैं हाथों से ही कर लेती हूँ ऐसे इसको मिक्सर बारीक है ताकि बहुत ही अच्छी चटनी बने। ढाबे में भी ऐसी चटनी बनती है। आज मैं बहुत ही अच्छी चटनी बना रही हूँ। और फालतू मेहनत भी नहीं होती ज़्यादा इसमें। हाथ से वॉश कर लेती हूँ मैं इसको। ये मैं बहुत ही अच्छी हाथों से कर ली टमाटर को ऐसे। अब मैं इसको, ये लहसुन जो मैंने मिर्ची और लहसुन का पेस्ट बनाया, इसको भी मैं इसमें डाल देती हूँ। मैंने बारीक बारीक धनिया काट रखा है, वह इस धनिया को भी इसे इसमें डाल देते हैं। और ये स्वाद के अनुसार नमक डाल लेना, स्वाद के अनुसार नमक डाल देते हैं इसमें। ये मैंने स्वाद के अनुसार नमक डाल दिए हैं। और ये मैंने बारीक बारीक टमाटर काट रखे हैं, ढाबे में ऐसे काट बनाते चटनी तो वही चटनी मैं बना रही हूँ। तो ये इसको भी ऐसे डाल देते इसमें। ये मैंने डाल दिया है। और ये मैंने चुटकी भर गरम मसाला यूज़ कर लिया कि चटनी में बहुत ही टेस्टी लगे और स्वाद भी आवे और रसोई में भी मेरे को बहुत ही खुशबू आ रही है आज चटनी की ऐसे बनाई तो मैंने। और ये मेरी चटनी बनकर तैयार हो गई है। और ये बहुत ही अच्छी चटनी बन चुकी है। ये इसको अच्छी तरह मिला दे इसको। और ये बहुत ही अच्छी चटनी बनकर तैयार हो गई है। अब इस चटनी को आप पराठे के साथ भी खा सकते हो और पूड़ी दाल के साथ भी खा सकते हो। और बहुत ही अच्छी चटनी बन गई मेरी रसोई में, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। और ये मेरी चटनी बनकर तैयार हो गई है। और ये मेरी रेसिपी कैसी लगी आपको कमेंट करें और लाइक करें और शेयर करें। और धन्यवाद दोस्तों।